नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी ताज़ा खबर में आप सभी का स्वागत है। वैसे भी आपको पता है कि तीन और चार फरवरी को एक खतरनाक चक्रवाती तूफान अपने भारत में प्रवेश करने जाएगा और इसके बाद भयानक बारिश का दौर शुरू होगा। कुछ क्षेत्रों में मूसलाधार तो कहीं पर भयानक बारिश तो कहीं पर दोस्तों ओलावृष्टि की भी चेतावनी भारतीय मौसम विभाग ने जारी की है, जिस रिपोर्ट से हम आपको अवगत करा चुके हैं। लेकिन अभी अभी दोस्तों सबसे बड़ी ताज़ा खबर आई है, उसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे। लेकिन पहली बार आप इस चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ में आप किस राज्य से हैं ये भी कॉमेंट कर कर ज़रूर बताएँ, क्योंकि आपके राज्य की मौसम की ताज़ा खबरें आपको इसी चैनल के माध्यम से सही और भारतीय मौसम विभाग के अनुसार मिलेंगी। दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, अभी अभी ये खबर जो आई है वो हरियाणा राज्य से आई है। हरियाणा राज्य के सिरसा के एक गांव है जोगेवाला में सोमवार को पंजाब क्षेत्र से आने वाला सोमनाला का बांध है जो टूट जाने से किसानों की सैकड़ों एकड़ भूमि जलमग्न हो गई है। चारों ओर पानी पानी हो गया है। इसके अलावा गांव में बनी ढाणियों में भी पानी भर गया है। किसानों को भारी नुकसान झेलना पड़ रहा है। दोस्तों अभी की ये ताज़ा खबर है, किसानों की गेहूं और सरसों की फसल है जो पानी में पूरी तरह डूब चुकी है। ऐसे में किसान की फसल है जो पूरी तरह बर्बाद हो चुकी है। शाम को सिरसा के डीसी अनीस यादव ने नसड़ा नाला का निरीक्षण किया और मरम्मत पानी रोकने का कार्य भी तेजी से दे दिए निर्देश। दोस्तों हालांकि तुरंत इस पर काबू पा लिया गया है और वैसे तो कई गांव इसमें लगभग डूब चुके हैं और फसल है जो पूरी तरह बर्बाद हो चुकी है। यदि आप हरियाणा राज्य के सिरसा यानी कि सिरसा के जोगे वाले गांव से या उसके आसपास क्षेत्र से हैं तो लोगों को कमेंट कर कर ज़रूर बताएं, इस घटना के बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से दें और साथ में अन्य लोगों को आपके कमेंट के माध्यम से जानकारी मिलती रहे, क्योंकि ये चैनल है कमेंट पर भी विश्वास करता है, इसलिए सही और सटीक जानकारी लोगों को अवगत कराएं। चलिए हम आपके बारे में इसके बारे में और जानकारी से हम आपको अवगत कराते हैं। दोस्तों डबवाली क्षेत्र के गांव जोगेवाल के किसानों का कहना है कि सैकड़ों एकड़ में खड़ी गेहूं और सरसों की फसल में करीब 8 से 10 फीट पानी भर गया है, जिस कारण उनका भारी नुकसान हुआ है। इससे पूर्व भी कई बार नसाड़ा सोमनाला टूट चुका है, लेकिन प्रशासन और सरकार इसका कोई पुख्ता इंतजाम नहीं कर रही है। और दोस्तों वहाँ के किसानों का कहना है कि हम कई बार इसकी मार झेल चुके हैं, हमारी फसल पूरी तरह बर्बाद हो चुकी है और सरकार इसकी ओर ध्यान ही नहीं देती है, कोई पुख्ता इंतजाम नहीं करती है। चलिए और भी दोस्तों किसानों का वो क्या कहना है, सरकार प्रशासन इस समय क्या कर रही है, और आपको भी मैं चेतावनी दे देता हूँ, तीन और चार फरवरी को कई राज्यों में खतरनाक बारिश होगी, कई राज्यों में ओले भी गिर सकते हैं, गर्जना के साथ भारी मूसलाधार बारिश के कारण बाढ़ जैसे हालात बन सकते हैं। लेकिन दोस्तों पहले ही पुल टूट रहे हैं, ऐसी खबर ये आपके सामने आई है।
हालांकि दोस्तों, सूचना के बाद डीसी अनीश यादव ने एसडीएम डबवाली राजेश पूनिया व सिंचाई विभाग के अधिकारियों ने सोम नाले का बांध भरने और खेतों में खड़ी गेहूं व सरसों की फसल की स्पेशल गिरदावरी करने के आदेश दे दिए गए हैं। आपको बताना चाहूँगा, पानी भरने के बाद ही ढाणियों में से लोगों को रेस्क्यू कर बाहर निकाला गया है। साथ ही ढाणी में रहने वाले किसानों की ओर से अपने सामान और परिवारों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचा दिया गया है।